हम देखेंगे परिमेय संख्याओं के संख्या रेखा पर निरूपण से संबंधित कुछ दिलचस्प उदाहरण। नीचे दर्शाई संख्या रेखा पर किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच समान दूरी है। ज्ञात कीजिए बिंदु P और Q कौन सी परिमेय संख्या को अंकित करते हैं। दर्शाई गई संख्या रेखा पर किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच बराबर दूरी है। यह दूरी ज्ञात करने के लिए हम किसी संख्या से उसके बाईं ओर की संख्या को घटाएँगे। जैसे यहाँ शून्य ऋण कोष्ठक में ऋण एक बटे सात बराबर एक बटे सात है, यानी कि शून्य और ऋण एक बटे सात के बीच की दूरी एक बटे सात इकाई है। इससे हमें यह पता चलता है कि संख्या रेखा पर यदि हम शून्य के बाईं ओर चलते हैं तो संख्याएँ एक बटे सात से कम हो रही है। यहाँ ऋण छह बटे सात के बाईं ओर एक बटे सात दूरी चलने पर हमें बिंदु P प्राप्त हो रहा है, इसलिए यह बिंदु ऋण छह बटे सात ऋण एक बटे सात बराबर ऋण सात बटे सात को निरूपित करेगा, यानी कि संख्या ऋण एक को निरूपित करेगा। इसी तरह अब आप बिंदु Q कौन सी परिमेय संख्या को निरूपित करता है, स्वयं ज्ञात कीजिए। अगला उदाहरण, संख्या रेखा पर पैंतीस बटे ऋण आठ को निरूपित कीजिए। यदि परिमेय संख्या का हर ऋणात्मक हो तो पहले हम इसे धनात्मक करते हैं। इसके लिए हम अंश और हर दोनों को ऋण एक से गुणा करते हैं ताकि संख्या के मान में कोई परिवर्तन न हो। इससे हमें परिमेय संख्या ऋण पैंतीस बटे आठ प्राप्त होगी। ऋण पैंतीस बटे आठ एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है, इसलिए इसका स्थान शून्य के बाईं ओर है। हम ऋण पैंतीस बटे आठ को ऋण चार और तीन बटे आठ इस प्रकार लिख सकते हैं। इससे हमें पता चलता है कि दी गई परिमेय संख्या का स्थान ऋण चार और ऋण पाँच के बीच में है। सटीक स्थान ज्ञात करने के लिए हम ऋण चार और ऋण पाँच के बीच की इकाई दूरी को आठ बराबर भागों में विभाजित करेंगे। इनमें से तीन भाग लेकर संख्या ऋण चार और तीन बटे आठ यानी ऋण पैंतीस बटे आठ दर्शाएँगे। अगला उदाहरण, बिंदु P Q R S में से प्रत्येक बिंदु तीन बटे दो, ऋण चार बटे पाँच, दस बटे तीन और ऋण सात बटे चार में से एक परिमेय संख्या को निरूपित करता है, लेकिन दिए गए क्रम से नहीं। बिंदु Q न तो सबसे दाईं ओर है, न ही सबसे बाईं ओर।
बिंदु आर बिंदु Q के निकटतम दाएँ स्थान पर है। बिंदु P बिंदु R के दाईं ओर है। प्रत्येक बिंदु द्वारा निरूपित परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए और इन्हें संख्या रेखा पर व्यवस्थित कीजिए। वीडियो रोककर आप इस पहेली को सुलझाने का स्वयं प्रयास कीजिए। चलिए हम बताते हैं। चलिए सबसे पहले दी गई सूचनाओं से बिंदु P, Q, R, S को सही क्रम से व्यवस्थित करें। पहली सूचना हमें बताती है कि बिंदु Q न तो सबसे दाईं ओर है, न ही सबसे बाईं ओर, यानी कि अवश्य यह बीच के किसी स्थान पर होगा। हम कह सकते हैं कि बिंदु Q या तो इस स्थान पर होगा या इस स्थान पर। चलिए इन दो संभावनाओं को इस प्रकार दर्शाएँ। दूसरी सूचना से हमें ज्ञात होता है कि बिंदु R बिंदु Q के निकटतम दाएँ स्थान पर है। इस तरह से हम बिंदु R इस स्थान पर या इस स्थान पर दर्शा सकते हैं। तीसरी सूचना से हमें ज्ञात होता है कि बिंदु P बिंदु R के दाईं ओर है। इस स्थिति में बिंदु R के दाईं ओर बिंदु P को रखा जा सकता है, लेकिन इस स्थिति में ऐसा करना संभव नहीं, इसलिए इस प्रकार की व्यवस्था गलत है। अब हम शेष बिंदु S को रिक्त स्थान पर रखेंगे। इससे हमें बिंदुओं का क्रम प्राप्त होगा S, Q, R, P। इसी तरह अब हम दी गई परिमेय संख्याओं को भी बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करेंगे। इसके लिए हम संख्या रेखा का प्रयोग करेंगे, यानी कि हम संख्या रेखा पर दी गई परिमेय संख्याओं को निरूपित करेंगे। तीन बटे दो एक धनात्मक परिमेय संख्या है। इसे हम एक और एक बटे दो लिख सकते हैं, इसलिए इसका स्थान एक और दो के बीच में है। सही स्थान ज्ञात करने के लिए हम एक से दो के बीच की दूरी को हर जितने भागों में, यानी दो भागों में विभाजित करेंगे। चूँकि अंश एक है, इसलिए इन दो भागों में से एक भाग लेकर हम संख्या एक और एक बटे दो या तीन बटे दो निरूपित करेंगे। इसी तरह हम ऋण चार बटे पाँच, दस बटे तीन और ऋण सात बटे चार को निरूपित करेंगे। परिमेय संख्याओं के क्रम और दिए गए बिंदुओं के क्रम को ध्यान में रखते हुए अब हम कह सकते हैं कि बिंदु S परिमेय संख्या ऋण सात बटे चार को, बिंदु Q परिमेय संख्या ऋण चार बटे पाँच को, बिंदु R परिमेय संख्या तीन बटे दो को तथा बिंदु P परिमेय संख्या दस बटे तीन को निरूपित करते हैं। तो आज हमने देखे परिमेय संख्याओं के संख्या रेखा पर निरूपण से संबंधित कुछ दिलचस्प उदाहरण।